Shahrukh ने K K K Kiran यूँ ही नहीं बोला था, बल्कि इसके पीछे भी फिल्म की टीम ने पूरा दिमाग खर्च किया था। डर के राइटर्स में से एक हनी ईरानी ने अपने हीरो से इस तरह किरण बुलवाने के पीछे की पूरी कहानी बताई है। मिमिक्री करने वालों ने जब भी सुपरस्टार Shahrukh खान की नकल उतारी है तो सबसे पहले फिल्म Darr से उनका एक आइकॉनिक डायलॉग जरूर आजमाया है। K K K Kiran. वैसे तो ये अपने आप में पूरा डायलॉग भी नहीं है, केवल एक शब्द है, मगर Darr film में जूही चावला के किरदार का नाम इस तरह हकलाते हुए लेना हमेशा हमेशा के लिए Shahrukh की पहचान बन गया। लेकिन क्या आपको पता है कि Shahrukh ने इस अंदाज में किरण यूं ही नहीं बोल दिया था, बल्कि इसके पीछे भी फिल्म की टीम ने पूरा दिमाग खर्च किया था। Darr के राइटर्स में से एक हनी ईरानी ने अपने हीरो से इस तरह किरण बुलवाने के पीछे की पूरी कहानी बताई है। Darr में इस वजह से हकलाए थे Shahrukh. जावेद सिद्दीकी के साथ मिलकर Darr लिखने वाली हनी ईरानी ने कोमल नाहटा के साथ एक इंटरव्यू में बताया कि Shahrukh की पर्सनैलिटी में ये एक चीज़ क्यों जोड़ी गई थी। उन्होंने बताया, उसमें एक सीन था डॉक्टर के साथ कि जैसे इसकी Shahrukh का किरदार मां की मौत हुई थी कार एक्सीडेंट में, उसे लगता था कि उसके पिता इसके लिए जिम्मेदार हैं और इस लड़की के लिए इसका जो फैसिनेशन है वो इतना है कि वो बहुत नर्वस हो जाता है, उसके सामने जाते ही कुछ बोल ही नहीं पाता।